आप कह रहे हैं जातिगत जनगणना के बाद OBC Reservation कम हो जाएगा, उसका कोटा कम होगा,
हंड्रेड परसेंट कम होगा। आज मैं आपके स्टूडियो में बड़ी गंभीरता के साथ ये बात बोलकर जा रहा हूं। और ये जो रिजर्वेशन कटेगा ओबीसी का वो मुसलमान को जाएगा, और जिस दिन ये हो जाएगा उस दिन बांग्लादेश जैसा सिचुएशन पैदा हो जाएगा, ये देश खंडित खंडित हो जाएगा।
वो मुसलमान को जाएगा।
और ये अटेम्प्ट कर्नाटका में, समग्र आंध्रा में, तेलंगाना में हुआ भी है, चाहे वो कोर्ट्स ने ना होने दिया हो, लेकिन वो
हो रहा है।
नहीं, बट ये तो जो पॉपुलर विजडम है उसके बिल्कुल विपरीत बात बता रहे हैं ना निशिकांत जी।
अटेम्प्ट किया है।
भाई rahul gandhi बोलते हैं तो हमको लगता है कि अच्छा ये ओबीसी को ज्यादा देना चाहते हैं, कोटा बढ़ाना चाहते हैं।
कामता प्रसाद सिंह गुरु जो व्याकरण के सब कुछ हुए, मतलब हिंदी व्याकरण जो कुछ भी है वो कामता प्रसाद सिंह गुरु जी का था। वो हमेशा कहते थे कि निशाने से ऊपर मारो नहीं तो वार खाली जाएगा। उनको मुसलमानों को रिजर्वेशन देना है तो उनको ओबीसी को भड़काना है। ओबीसी भड़क जाएंगे, जातिगत जनगणना हो जाएगी, उनकी जनसंख्या जो है देश के सामने आ जाएगी। फिर जो रिजर्वेशन बचेगा पाँच परसेंट वो मुसलमानों को हम दे देंगे, क्योंकि सच्चर कमेटी कहती है कि सबसे बुरी स्थिति इस देश में मुसलमानों की है। यही होने वाला है और यही उनका एजेंडा है।
अरे आपने पार्लियामेंट में माफी क्यों मांगी अनुराग ठाकुर जी, जी के लिए, उनकी तरफ से कि मैं राहुल जी से माफी मांगता हूं?
उनकी तरफ से मैंने कहा कि साधु को क्यों जाति पूछना हो, उसकी तो कोई जाति ही नहीं। आप जाति, आप समझिए इस देश में जाति कैसे तय होती। और मैंने राहुल जी को कहा, मैंने दूसरी कहा कि लेकिन आप दो प्रश्न का जवाब दे दीजिए कि कई एक रिलीजन में लोग ऐसे हैं जो जाति नहीं मानते, और आप जैसे कई एक लोग हैं जिसके, आप बताइए ना कि राहुल जी की जाति कैसे एक्सप्लेन हो,
कैसे हो? तो ये तो सच में बहुत बड़ा सवाल है, कैसे हो?
कैसे एक्सप्लेन होगी? मुझे तो कोई दिमाग काम नहीं किया मेरा। फिरोज जी उनके दादा थे, इंदिरा जी उनकी दादी थी, फिरोज जी के बेटे जो है राजीव जी हुए, सोनिया जी हुई। अब आप समझिए कि फादर के आधार पर देखिए तो अलग रिलीजन है, मदर के आधार पर सभी का जो है ऐसा है। तो राहुल जी, राहुल जी का कौन सा कास्ट होगा? और आप कहते हैं हमेशा कि हम ब्राह्मण हैं, किस आधार पर वो ब्राह्मण है? एक रीजन तो बताइए कि
क्योंकि नेहरू जी ब्राह्मण थे, यही और क्या, और क्या लॉजिक दिया जाए?
नहीं मतलब देखिए, देखिए पिता की वंशावली से आप पारसी हैं, माता की वंशावली से आप क्रिश्चियन हैं। अगर आप ब्राह्मण हुए तो आपने कोई सेरेमनी करी, आप आर्य समाज जाके अपने आप को परिवर्तित करा, आपने इस्कॉन जाके, यही दो मुझे प्रथाएं पता है, आर्य समाज और इस्कॉन जहां पर बड़ा धर्म परिवर्तन होता है।
नहीं नहीं, ब्राह्मण मेरे कहने से यदि ऐसा होता, मैं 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 आपको शांतनु जी केवल टोकूंगा, यदि ऐसा होता तो इस देश में हमारे जैसे लोग जाके कहते ना कि मैं शेड्यूल कास्ट होना चाहता हूं, तो आप शेड्यूल कास्ट बना लीजिए।
हाँ, तो ये कैसे हुए, कब फिक्सेशन हुआ वो? ठीक,
कोई कहता मैं तो झारखंड से एमपी हूं, तो मैं कहता मैं शेड्यूल ट्राइब होना चाहता हूं।
ये और ये हुआ भी तो ये,
हमारे कहने से थोड़े होता है।
और हुआ भी तो ये प्रक्रिया कब हुई rahul gandhi के जीवन में कि जब उन्होंने एक पारसी वंशावली और क्रिश्चियन वंशावली को छोड़ के ये कुछ बने, पहले तो हिंदू बने और हिंदू में कोई एक जाति में आए।
अरे फॉर द record rahul gandhi ने अपनी जाति कभी नहीं बताई, उनके साथियों ने बताई है।
नहीं, वो जनेऊ ध्यानी ब्राह्मण किसने कहा?
नहीं, उन्होंने बताए, उन्होंने जनेऊ पहना, उन्होंने कहा, उन्होंने गोत्र बताया अपना कि दत्तात्रेय गोत्र है
हाँ हाँ।
ये सुरजेवाला जी ने बताया था जितना मुझे
मेरा। नहीं नहीं, उन्होंने कहा कि दत्तात्रेय गोत्र है। जब वो बनारस में पूजा कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि दत्तात्रेय गोत्र।
अच्छा, पूजा करते हुए पंडित जी के बोलने में बोला था।
हाँ, पंडित जी के कैसे गोत्र हो गया भैया आपका?
अच्छा, अब ये तो प्रदीप जी जानते हैं सबसे बड़ी बात।
अरे भाई। <laughs>